Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो Video लेके आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे टारगेट 250 प्लस की और अगला टारगेट 350 प्लस का क्या अचीव कर पाएगा, क्योंकि 250 प्लस का टारगेट बहुत आसानी से अचीव हो गया। अब जरा देखिए रास्ता, देखिए मंजिल कोई भी हो रास्ता समझना इंपॉर्टेंट है। देखिए मंजिल कहीं भी हो रास्ते को समझ जाओगे तो आप उस रास्ते में कहीं पे आराम कर सकते हो तो कहीं पे विश्राम, कहीं पे तेज चल सकते हो तो कहीं पे स्लो, क्योंकि आपको रास्ता पता है। उतार चढ़ाव आता रहेगा लेकिन आपको क्या है, रास्ता पता है, मंजिल पता है। तो चलिए देखेंगे Long Term Investment की हम बात करते हैं। देखिए Long Term Investment के ऊपर अभी एक कमेंट आया था एक व्यूअर का कि जब हम Long Term Investment की बातें करते हैं तो मैं क्लैरिफाई यहाँ पे करना चाहूंगा। लॉन्ग टर्म मतलब बड़े टाइम फ्रेम, उसमें आपको बहुत पेशेंस रखना होता है, इंतजार करना पड़ता है, यानी कि मंथली और वीकली के ट्रेंड को आप अंडरस्टैंड करते हो। ये बहुत बहुत क्लियर कट इसको समझिए। हम हर वीडियोस में कहते हैं Long Term Investment मतलब आपका यहाँ पे बड़े टाइम फ्रेम जिसमें आप मंथली के इंपल्स करेक्शंस को अंडरस्टैंड कर रहे हो और उसके बाद उसमें आगे प्ले कर रहे हो, तो मतलब उसमें आपको कई महीने लग सकते हैं, कई साल भी लग सकते हैं जिस हिसाब से आप उस रैली को एंजॉय कर रहे हो। और अगर आप उसमें पोजिशनल बने रह रहे हो, अब मंथली में एक स्विंग को जस्ट प्ले कर रहे हो तो मतलब आपका कुछ महीनों का काम है या कुछ हफ्तों का काम है, लेकिन उस मंथली के में आप बने हुए हो, उसकी जो करेक्शंस आ रही है उनको समझ के और पोजीशन ऐड करते जा रहे हो या फिर होल्ड किए बैठे हो जब तक वहां पे ट्रेंड बदलता हुआ आपको नहीं दिखे, तो आप लंबी दूरी तक खेल रहे हो, उसको मंथली के पोजीशन में जा रहे हो आप। देखिए तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कर क्या रहे हो। तो इसीलिए Long Term Investment की जब भी हम बात करते हैं बड़े टाइम फ्रेम के ऊपर फोकस करते हैं। और आज का ये टारगेट पूरा, ये देखिए, ये आपके सामने Video आया था कुछ टाइम पहले, 169 का प्राइस था, इंडियन बैंक का स्टॉक है। जरा रास्ता देखिए, इस रास्ते को अगर आप देखोगे सरकारी बैंक प्राइवेट होंगे तो इस स्टॉक पे नजर होगी, क्या सरकारी बैंक प्राइवेट हो रहे हैं। अगला टारगेट कहाँ है देखिए, 320 से 350 का जोन। और ये जोन देखिए कितना इंपॉर्टेंट था, ये 240 से 260 का ये जोन, 260 नहीं बल्कि 280 के अराउंड का ये जोन है इंडियन बैंक। आज की डेट में इंडियन बैंक में फिर जबरदस्त रैली और हाई बना लिया 256 का इंडियन बैंक। आपको गए वाह। अब बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना, ये मंथली चार्ट था और आपके सामने जो प्राइस आया था वो ये रेंज थी, देखिए बिल्कुल ये रेंज थी। और अब आपके लिए जो जोन की हम बार बार बात कर रहे थे उस जोन को समझने की कोशिश करना। इनिशियल जोन जो था ये जोन था, देखिए ये जो आपको ब्लू बॉडी दिख रही है ना, ये जोन। अब देखिए, अब आपको गया ये जोन तो ये टारगेट 250 प्लस का जिसको बार बार कहा जा रहा था वो तो अचीव हो गया। अब अब अगली बॉडी का जोन हमारे पास ये है, यानी कि फॉल से पहले की ब्लू बॉडी अगली ये है और उसके अगला जोन जो है वो फिर 420 से 450 का जोन हो जाता है। तो देखिए अब देखिए रैली, अब उम्मीद होगी इस दौरान पे चाहे वो यहां से आए चाहे यहां पे आए, एक कंसोलिडेशन और पुल बैक की। लेकिन आपके मन में इंडियन बैंक के क्वेश्चन होंगे, मैं आपको यही कहूंगा पुराना Video जहां जरूर देखें जहां पे स्टार्टिंग हुई थी, क्योंकि वो आपको सिखाएगा Risk Management, वो आपको दिखाएगा रास्ता। अब तो ये प्राइस जा चुका है, अब तो ये प्राइस जा चुका है तो बहुत लोगों की नजरें इस पे होंगी, लेकिन प्राइस जाने से पहले जो इंपॉर्टेंट प्रोसेस के बारे में बात करते हैं वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए पुराने Video को जरूर, जब 169 170 का प्राइस था, बल्कि दो बार ये Video आया था इस कंसोलिडेशन जोन पे भी। और उसके बाद अब टारगेट, अब टारगेट की बात करते हैं। और आपके मन में अगर क्वेश्चन है कि अब क्या किया जाए, तो देखिए जो अब क्या किया जाए वाला क्वेश्चन है, मान लो मैंने इस एरिया में इसके पहले टारगेट के लिए यहां तक जो है टारगेट सोचा था 250 के अराउंड का, और मान लो मैंने खूब सारे शेयर्स यहाँ पे खरीदे थे और यहाँ पे जाके मेरा प्लानिंग था। देखिए प्लान इंपॉर्टेंट है, आप हमेशा एक प्लान बना के चलिए, और प्लान फेल होता है तो उसी प्लान में आपका एग्जिट पॉइंट्स भी होते हैं। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे खरीद लिए इसके 1000 शेयर में, एक राउंड ऑफ फिगर लेके चल रहा हूँ कि मैं 1000 शेयर मैंने यहाँ पे खरीद लिए इस लेवल पे 170 की रेंज में, और मुझे मेरा जो एरिया है कि भाई मैं इस एरिया तक जो रिस्क ले रहा था कि भाई इस एरिया में मैं एटलीस्ट 500 से 600 शेयर को बुक कर लूंगा और आधे से भी कम शेयर रखूंगा इस टारगेट जोन के लिए। और अब धीरे धीरे जैसे ये कंसोलिडेशन आएगा तो फिर मेरा स्टॉप लॉस भी उठ के ऊपर जाएगा और प्रॉफिट बुकिंग जो है वो अनलोडिंग जो है वो स्टार्ट हो चुकी होगी। तो ये प्लान को फॉलो करना, अब चाहे ये यहां से यहां जाए या नहीं जाए, लेकिन आपके 1000 में से 60% के प्रॉफिट का बुकिंग हो गया। तो ये प्लान आपने तैयार किया। अब अगला जो है आपने रखा भाई इस एरिया में आपने कहा यार ऑलमोस्ट 20 टू 30% यहाँ पे भी निकाल दिया जाए, यानी कि 200-300 शेयर यहाँ पे निकालेंगे, बाकी के बचे हुए का टारगेट जोन लेंगे ये वाला, और यहाँ पे फिर ट्रेल करते रहेंगे स्टॉप लॉसेस को। तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्लान क्या है। 250 का टारगेट किया है तो अगर आप बुक नहीं करते हो, इंपॉर्टेंट पार्ट, और अगर आपने प्लान किया भाई नहीं मैंने तो कुछ भी नहीं बुक करना है, मैंने तो टारगेट ये लिया ही नहीं है, मेरा तो टारगेट एरिया ही है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो इस करेक्शन जो यहाँ पे करेक्शन या कंसोलिडेशन आएगा वो आपको झेलनी पड़ेगी। समझो इस पार्ट को, करेक्शन या कंसोलिडेशन आएगा तो उसको झेलना पड़ेगा। या फिर आपका प्लान है कि भाई नहीं इनिशियल टारगेट जोन तो यहाँ है, लेकिन ये स्टॉक बहुत ही दमदार दिख रहा है, तो यहाँ पे जो करेक्शन आएगी मैं यहाँ पे पोजीशन ऐड करूंगा, तो that is a different again, एक अलग प्लान आप तैयार कर रहे हो। यहाँ पे जाके मैं थोड़ा बहुत रिलीज करूंगा और कंसोलिडेशन करेक्शन रिजॉल्व होगी तो फिर जाके ऐड करने की कोशिश करूंगा with the stop loss of this. तो ये सारे आपके प्लान्स बन रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है प्लान्स के हिसाब से एग्जीक्यूशन करना। तो इंडियन बैंक के शेयर आप देख सकते हो क्लियरली, एक नहीं पुरानी वीडियोज आप देखिए, ये देखिए ये, ये Video देख सकते हो और दूसरा ये Video देखिए, बिल्कुल 189 तक गया था और फिर से टारगेट जोन यही लिया गया था। अब आप कहोगे यार ये टारगेट जोन टारगेट 250 प्लस का क्यों, तो मैंने आपको ये डिटेल बताई, प्राइस एक्शन की बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आपके साथ शेयर की गई है और ये टारगेट जोन्स को आप समझ सकते हो, ज्यादा पुरानी बात नहीं है, जुलाई अगस्त की ये बातें हैं। और उसके बाद बढ़िया वॉल्यूम यहाँ पे बनता हुआ, बढ़िया मूवमेंट हमको इंडियन बैंक में देखता हुआ। लेकिन और एक इंपॉर्टेंट स्टॉक की आज बात करेंगे इंडियन बैंक के अलावा, सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स। भाई ये शेयर खतरनाक है, ये शेयर खतरनाक है, आज 10 परसेंट मूव जरूर किया है सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स। अभी रिसेंटली कुछ ही दिन पहले इसका वीडियो आपके सामने आया था, कुछ ही दिन पहले इसका जब वीडियो आया था, दो हफ्ते पहले का, तब ये प्राइस 540 का था। और ये Video आने का जो आपके पास मकसद पता है क्या था यहाँ पे, अगर आपको ये बता दिया जाए वीडियो आने का मकसद था वो था आपके कमेंट्स। यहाँ पे बहुत कमेंट्स हमारे पास आए थे और इन कमेंट्स को देखे खासकर कि राजेश कुमार जी का, और इसी उन्हीं के टर्म पे ये वीडियो क्रिएट किया। उन्होंने कमेंट पे कमेंट करते रहे कि भाई सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स को देखो, ये पॉजिटिविटी यहाँ पे देखने को मिल रही है। और उसका कारण मेन था, आप ये देखिए, उसका कारण मेन आपको बताते हैं क्या था सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स में। मोमेंटम, ये मोमेंटम वीकली पे आरएसआई, वीकली पे एमएसीडी, वीकली पे प्राइस, वीकली पे 200 एसएमए, तो सारी चीजें आपको फोकस में रखी गई थी, बस यही कारण था। और इसका इनिशियल टारगेट जोन की बात करते हैं, इनिशियल टारगेट जोन आज हिट हो गया। अब आपको यार कैसी बातें करो, देखिए मैं वीकली का चार्ट फिर से आपके सामने ओपन कर देता हूं। इनिशियल टारगेट जोन जो है वो हिट हो गया, लेकिन अभी लंबी दूरी फिर से जैसे ये इनिशियल टारगेट जोन हिट हो चुका है आज की डेट में, बहुत आसानी से इसने ये इनिशियल टारगेट जोन को हिट कर दिया। अब अगला टारगेट जोन, उससे अगला टारगेट जोन। अभी आपको क्या ये टारगेट जोन कैसे, कुछ नहीं, लिक्विडिटी एरियाज को हम फोकस कर रहे हैं, जहां पे स्मार्ट मनी ब्रेकआउट के लिए प्ले करती है, वहां पे जो नॉर्मल पीपल ब्रेकआउट के लिए प्ले करते हैं, स्मार्ट मनी प्रॉफिट बुकिंग के लिए प्ले कर रही है। देखिए वो इनिशियली बिल्कुल मूविंग एवरेज के क्लोज बाय कर रही है और इन एरियाज को टारगेट। अब फिर से उम्मीद होगी कंसोलिडेशन करेक्शन मिल जाए तो मजा आ जाए। फिर ये एरिया, फिर ये एरिया। अगर आपको यहाँ पे देखे, कई बार क्या होता है बड़े टाइम फ्रेम में सीधी आपको रैली दिखती है, ठीक है, बड़े टाइम फ्रेम में सीधी रैली दिखती है, लेकिन इसका कहीं ना कहीं छोटे टाइम फ्रेम में आपको फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट में इस सीधे मूव को आपको अगर आप छोटे टाइम फ्रेम में देखोगे तो आपको इस तरीके से स्ट्रक्चर दिखेगा, करेक्शंस दिखेंगी, तो वो छोटे टाइम फ्रेम में दिखेंगी, तो आपको क्या वाह मजा आ गया, ये तो ये तो बिल्कुल जा रहा है। और टारगेट इस स्टॉक का यहाँ नहीं, इस स्टॉक का टारगेट लंबा है, ये 960 के ऊपर का टारगेट है। क्यों? क्योंकि ये स्टॉक अगर आप देखो लंबी दूरी, हम बार बार क्या कह रहे हैं, लंबी दूरी के हिसाब से, लंबी दूरी के हिसाब से अगर देखो मंथली टाइम फ्रेम पे देखो तो ये बहुत ही बड़ी मिसाइल तैयार हो रही है, मान के चलिए। ये सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत ही लंबी दूरी की तैयारी चल रही है। ये देखिए, ये लेवल आप देख सकते हो यहाँ पे सेंटम में बड़े टाइम फ्रेम पे मंथली पे इस चीज के ऊपर फोकस है। तो ये चैनल को आप देख रहे हो, और अब से नहीं, पिछले साल यानी कि इस ये 2021 के जून जुलाई से इसके ऊपर फोकस है। आप ये देखो कोई बड़ा मूव इसने दिया नहीं है। अगर आप लॉन्ग टर्म की बात करते हो, इसलिए मैं आपको कह रहा था कि जब मंथली वीकली को आप फॉलो करते हो तो वो बहुत टाइम ले सकता है, तो वो बहुत टाइम ले सकता है। तो आप क्लियरली देखो कि अभी कोई बड़ा मूव इसमें आया नहीं है। ये मूव की जो उम्मीद है वो उम्मीद काफी दूर की है, और वो मैं एटलीस्ट एटलीस्ट जो टारगेट जो है इस लिक्विडिटी जोन यानी कि साढ़े नौ सौ से हजार का जो जोन है ये, ये तो एटलीस्ट ये इजीली अचीव यहाँ पे कर सकता है। लेकिन इस जोन तक जाने के लिए जैसे मैंने आपको कहा इंपल्स करेक्शन, इंपल्स करेक्शन इस तरीके से मूव आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ये सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स आपको आज की डेट में दस परसेंट से अचंभा नहीं, प्रोसेस को फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप कहोगे यार वाह ये तो बहुत बढ़िया है, भाग गया, लेकिन मैं आपको ये कहूंगा कि स्टॉक को अगर आप आठ दस महीने से देख रहे हो, समझ रहे हो, तो आप कहोगे भाई ये उस पेशेंस का नतीजा है। बड़े टाइम फ्रेम्स अगेन, जिन लोगों को कंफ्यूजन है Long Term Investment का, तो मैं आपको फिर से रिपीट करूंगा, मंथली और वीकली के time frames are for long term. यहां पे आपको बहुत ही, अब आप सोचोगे ये दिसंबर में मूव स्टार्ट हुआ था वन थर्टी के लेवल से और गया था नौ सौ के लेवल पे। अब आप सोचिए कितने महीने हैं यहाँ पे, दो हज़ार तेरह नवंबर, और ये अगर पीक की मैं बात करूं, इस रेड कैंडल, बड़ी रेड कैंडल की बात करूं, तो आप देखोगे फरवरी दो हज़ार पंद्रह, दो साल लगे इसको यहाँ पे। अब आप कहोगे यार वाह ये तो बहुत ही बढ़िया सिचुएशन है। तो लॉन्ग टर्म मतलब बड़े टाइम फ्रेम हमारा ये मतलब है यहाँ पे। और इंडियन बैंक को आप देखिए टारगेट बिल्कुल अचीव होता हुआ, सेंट, सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत अच्छा। एक और आपको स्टॉक यहाँ पे दिखाने की कोशिश करेंगे, समझाने की कोशिश करेंगे, और वो स्टॉक आप देखिए तसल्ली से। मोल्टेक आज की डेट में बढ़िया रैली, लेकिन जरा देखिए, जरा समझने की कोशिश कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज, ये लर्निंग हर वीडियो में आपको यही कहते हैं कि भाई सीखिए हाई मोमेंटम एरिया को अंडरस्टैंड करना। हाई मोमेंटम के एरिया को अगर आप समझने लग गए तो भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, और आप इसको रिलेट करके देखिए। मैं आपको फिर से ये एरिया इसका मार्क करूंगा और कोशिश करूंगा आपको इस एरिया को समझाने की। ये एरिया देखिए, आप कहोगे इसको ट्रायंगल फॉर्मेशन, लेकिन हम इसको बार-बार कहते हैं कि ये समझना है हाई मोमेंटम। देखिए प्राइस नीचे था, नीचे था, यहाँ पे आरएसआई ने अपने पिछला जो हाई का रेंज था उसको तोड़ा, प्राइस ने अपना जो ट्रेंड था उसको तोड़ा, और ये गया super momentum area, high momentum area, यानी कि लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी। तो मान लो आप नाइंटी सिक्स पे बाय कर रहे हो तो आपको पता है स्टॉप लॉस कहां पे, ये देखिए एमएसीडी। तो प्राइस एक्शन को समझना, इसीलिए आपको कहा जाता है कि प्राइस एक्शन आपको लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी देगा। तो यहाँ पे एक नहीं बल्कि हमने तीन स्टॉक के बारे में डिस्कस किया। फिलहाल वाइंड अप करता हूं वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you, thank you for watching the video.